तो ऑक्सीजन की कमी और इसी को लेकर जारी सियासत पर केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया ने भी नसीहत दी है। ऐसे संवेदनशील मुद्दे पर सबको साथ मिलकर काम करना चाहिए।
देश में बढ़ते कोरोना के मामलों के बीच लगातार जो रेमडेसिविर इंजेक्शन, जो कि सबसे असरकारक दवाई मानी जा रही है, उसकी डिमांड भी बढ़ रही है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है chemical and fertiliser minister Mansukh Mandaviya ji. हाँ, सर ये बताइए, जिस तरीके से डिमांड बढ़ रही है, सरकार क्या कदम ले रही है, लेकिन राजनीति भी बहुत ज्यादा हो रही है। महाराष्ट्र ने आरोप लगाया कि उनको इंजेक्शन नहीं मिल पा रहे हैं।
सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि देश में 6 अप्रैल के बाद एकाएक कोरोना बढ़ा और डिमांड बढ़ी, लेकिन उस वक्त देश में रेमडेसिविर इंजेक्शन बनाने के लिए 7 कंपनी के पास लाइसेंस है, उसमें केवल 2 ही कंपनी प्रोडक्शन करती थी और वो भी उनकी कैपेसिटी से 20%, क्योंकि मार्केट में डिमांड नहीं थी। जैसे कोरोना बढ़ा तो तुरंत ही हमने सभी कंपनी के साथ मीटिंग किया और कहा कि आपकी कैपेसिटी क्या है, तो पता चला कि 38 लाख वाइल बना सके इतनी कैपेसिटी है। हमने सभी को कहा कि आप प्रोडक्शन चालू करिए और फुल फ्लेज में प्रोडक्शन चालू करो, लेकिन जब प्रोडक्शन करना है तब फर्स्ट फेज से एपीआई से लेके उसका फॉर्मुलेशन, स्टरिलिटी टेस्ट, ये सब करने में 21 डेज लगता है। तो चालू करने के बाद 21 डेज में वो मार्केट में आएंगे। सब लोगों ने चालू कर दिया। आज मुझे, मैं आपको बताऊंगा कि पर डे 1,35,000 वाइल आज के दिन में प्रोडक्शन में आ गए हैं। अगले एक सप्ताह में 2 लाख तक पहुंच जाएंगे और 15 दिन में पर डे 3 लाख वाइल का प्रोडक्शन हो जाएगा। देश में प्रोडक्शन बढ़े, इसके लिए हमने 20 प्लांट था, दूसरे 20 प्लांट को परमिट कर दिया और उसकी कैपेसिटी मंथली 38 लाख थी, उसको बढ़ा के 1 करोड़ से एबव आज के दिन में हो चुकी है। प्रोडक्शन लाइन अप हो चुका है। सेकंड, ये क्रिटिकल स्थिति है और पेंडेमिक की सिचुएशन में कोई भी गवर्नमेंट हो, State Government, Central Government, हम सब लोगों को साथ में मिलकर काम करना चाहिए। ये आक्षेप प्रत्याक्षेप का एक दूसरे पर दोषारोपण करने का समय नहीं है। ऐसी राजनीति कोई भी ना करे, ऐसी मेरी सभी से रिक्वेस्ट है।
फिलहाल यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। आज तक पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहिए आज तक। कोरोना के बढ़ते केस के बीच दिल्ली, यूपी, मध्य प्रदेश जैसे कई राज्य हैं जहां पर वीकेंड कर्फ्यू लगाया गया है। दिल्ली में सड़कों पर सन्नाटा पसरा हुआ है। दिल्ली यूपी बॉर्डर पर आने जाने वालों की जबरदस्त चेकिंग हो रही है। छह तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। हाल क्या है मुंबई, दिल्ली, यूपी का, देख लीजिए।
रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, आज तक पर खबरों का सिलसिला जारी है, देखते रहिए आज तक।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।